भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी शाखा बेतिया के तत्वाधान में आपदा राहत का किया गया वितरण। बाढ़ पीड़ितों के बीच हाइजीन किट, साबुन, पेस्ट, ब्रश, सेनेटरी पैड इत्यादि का वितरण किया गया। न्यूज़ नाइन टाइम्स सिकटा से सफीर अहमद की रिपोर्ट। बिहार के जिला पश्चिमी चंपारण में भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी शाखा बेतिया के तत्वाधान में नरकटियागंज प्रखंड के भभटा पंचायत के आदर्श राजकीय उच्च विद्यालय के प्रांगण में रेड क्रॉस सोसाइटी आपदा राहत समिति के सदस्य अजहर आलम के नेतृत्व में बाढ़ पीड़ितों के बीच हाइजीन किट, साबुन, पेस्ट, ब्रश, सेनेटरी पैड इत्यादि का वितरण किया गया। दसवीं वर्ग में पढ़ रही छात्रा संजीदा परवीन, शाहिना परवीन, शमा परवीन,मुस्कान परवीन, स्नेहा कुमारी, पूजा कुमारी, अर्चना कुमारी, संध्या कुमारी, सुष्मिता कुमारी, सपना कुमारी, पूनम कुमारी, नीलम कुमारी, सुहानी खातून, अंतिमा कुमारी, गुड्डू खातून, गुलाबशाह खातून, गुलनाज खातून, सविता कुमारी, नसीमा खातून, लाडली बेगम, साजिया खातून, मोनिका कुमारी, नूरजहां खातून, मरियम खातून, चंदा कुमारी, खुशबू कुमारी, जहानी खातून इत्यादि को हाइजीन किट दिया गया। इस मौके पर स्कूल की शिक्षिका रितु कुमारी ने बताया कि अधिकतर ग्रामीण महिलाओं में अपने स्वास्थ्य और स्वच्छता के प्रति जागरूकता की कमी है। वे अपनी स्त्री जनित समस्याओं को व्यक्त करने में संकोच करती हैं, जिस कारण से स्वास्थ्य संबंधी गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसलिए विशेषकर महिलाओं का जागरूक होना जरूरी है। महिलाओं को डेंगू एवं अन्य संक्रमण के प्रति जागरूक करते हुए अजहर आलम ने बताया कि डेंगू के बचाव के लिए मच्छरों को पैदा होने से रोकना और काटने से रोकना दोनों जरूरी है। कहीं भी खुले में पानी रुकने या जमा न होने दे, पानी पूरी तरह से ढक कर रखे। कूलर, बाथरूम कूलर का पानी रोज बदले और गमले चाहे घर के भीतर हो या बाहर, इनमें पानी जमा ना होने दे। छत पर टूटे फूटे डब्बे, टायर, बर्तन, बोतलें आदि ना रखे या उल्टा करके रखे। शिक्षक ब्रजेश कुमार ने बताया कि पानी की टंकी को अच्छी तरह से बंद करके रखें और अपने स्वास्थ्य और स्वच्छता के प्रति जागरूक रहें। मौके पर स्कूल के शिक्षक ब्रजेश कुमार, रितु कुमारी, कुमारी बिंदु, कुमारी सुमन, बुनीलाला कुमार, आजाद आलम, अरविंद कुमार इत्यादि लोग मौजूद रहे। News nine times.